नमस्कार दोस्तों, Sarva Shiksha Academy चैनल में आपका स्वागत है और मैं नीतू आज इस वीडियो के अंदर बात करने वाली हूँ कि Tally Prime के अंदर जो कंपनीज हम क्रिएट कर लेते हैं, आफ्टर क्रिएशन ऑफ कंपनी अगर हमारी कंपनी के डेटा के अंदर या कंपनी की बेसिक जो डिटेल्स हमने फिल की थी कंपनी बनाते वक्त, अगर उसमें कोई गड़बड़ हमने कर दी है, कोई गलत डिटेल हमने डाल दी है, तो उसको हम ऑल्टर कैसे करेंगे। तो बेसिकली आज हम कंपनी को ऑल्टर कैसे करते हैं वो बताने वाली हूँ। कंपनी की लिस्ट ऑफ कंपनीज में से हम अपनी कंपनी को किस तरीके से सेलेक्ट करते हैं एंड अगर हमें अपनी कंपनी को डिलीट करना हो तो कंपनी को डिलीट किस तरीके से किया जाता है। बेसिकली आज हम इन तीन पॉइंट्स के ऊपर बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कंपनी को सेलेक्ट करने वाली हूँ। तो आप देख पा रहे हैं कंपनी के ऑप्शन में हम आ चुके हैं और ये ऑप्शन कंट्रोल के ऑल्ट के के साथ भी आप ओपन कर सकते हैं। इसी में आपके पास create company का alter, चेंज, सेलेक्ट, यहाँ पे कई सारे ऑप्शन नजर आ रहे हैं। तो जिसमें से हम अपनी कंपनी को सेलेक्ट करना चाहते हैं अगर, तो आपको सेलेक्ट कंपनी यानी कि ऑल्ट के साथ F3 भी अगर आप प्रेस कर देंगे तो सेलेक्ट कंपनी का ऑप्शन विंडो ओपन हो जाएगी। अब आप यहाँ कौन सी कंपनी ओपन करना चाहते हैं तो लिस्ट ऑफ कंपनीज आपको नजर आ जाएँगी। आपकी कंपनी कहाँ पर है जिसको आप ओपन करना चाहते हैं। तो मेरी ये कंपनी यहाँ इस लिस्ट में नहीं है, तो इस लिस्ट में अगर आपकी कंपनी, तो बहुत इजी है कंपनी को ओपन करना। आपको डायरेक्टली उस कंपनी के ऊपर एंटर प्रेस करना है जाकर और आपकी कंपनी ओपन हो जाएगी। लेकिन मेरी कंपनी किसी और ड्राइव में पड़ी है। आप देख पा रहे हैं कि ये जो सारी कंपनीज हैं ये इस फोल्डर यानी कि सी ड्राइव के अंदर यूजर्स, इसमें पब्लिक, इसमें Tally ERP 9 and data folder के अंदर सारा डेटा कंपनीज का पड़ा है। लेकिन मेरी कंपनी है, यहाँ से मुझे दूसरे ड्राइव में जाना पड़ेगा, तो मैं जाऊँगी सेलेक्ट फ्रॉम ड्राइव एंड यहाँ से मेरी कंपनी एफ ड्राइव के अंदर पड़ी है, तो मैं एफ ड्राइव में गई। एफ ड्राइव में न्यू फोल्डर के अंदर मेरी कंपनी है एबीसी कंपनी, तो मैं एंटर किया और इस एबीसी कंपनी को देख सकते हैं हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है। तो इस तरीके से हम कंपनीज को अपनी ओपन कर सकते हैं इजीली। तो यहाँ इस लिस्ट में नेम ऑफ कंपनीज की जगह पर जितनी भी कंपनी आपको नजर आएँगी वो आपकी कंपनी रिसेंटली ओपन है, लेकिन आप एक एक करके ही कंपनीज पे काम कर पाएँगे। तो जिस कंपनी को सबसे ऊपर आप देख रहे हैं उसी कंपनी के अंदर आप काम कर सकते हैं। कोई भी एंट्री करनी है, कुछ भी क्रिएट करना है तो आप उसी कंपनी में कर सकते हैं जो आपको डायरेक्टली इस right hand side position, left hand side position पे नजर आ रही है। ठीक है, अब मैं आपको बताने वाली हूँ कंपनी ki details को चेंज कैसे करना है, ऑल्टर कैसे करना है। तो आप कंपनी में जाएँगे, यहाँ आपको मिलेगा ऑल्टर का ये ऑप्शन। ऑल्टर ऑप्शन से ही हम अपनी कंपनी के डिटेल्स को अपडेट कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। प्लस अगर आप अपनी कंपनी को डिलीट करना चाहते हैं तो भी आपको इसी ऑल्टर ऑप्शन पे आना पड़ेगा। मान लीजिए मैं यहाँ पर कंपनी को जो है अपडेट, यहाँ पे कंपनी के डेटा को अपडेट करने वाली हूँ, तो मैं यहाँ पे मान लीजिए मैंने डाल दिया, इसमें एड्रेस चेंज कर देते हैं। एड्रेस मैंने कर दिया 123 ओल्ड दिल्ली।
One one triple zero six मैंने यहाँ पर ये डाल दिया है कोड। इसके अलावा कोई एड्रेस और भी चेंज करना है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर भी मेरा पिन कोड चेंज होगा तो मैंने पिन कोड चेंज कर दिया है, ठीक है। नंबर आपको ईमेल आईडी अगर आपको बदलनी है, वेबसाइट का नाम बदलना है, ठीक है, तो मैंने यहाँ पे डाल दिया at the rate Gmail dot com, तो ये ईमेल आईडी चेंज हो गई। इसके अलावा सॉरी यहाँ पे हमने वेबसाइट का नाम बदल दिया है, यहाँ पे वेबसाइट का नाम हमें डालना था S S A dot com करके मैंने यहाँ पे वेबसाइट का नाम दे दिया है। यहाँ पे हमने अपनी ईमेल आईडी चेंज कर दी S S A at the rate Gmail dot com, ये हमारी हो गई ईमेल आईडी। तो इस तरीके से बेसिक चेंजेस आप कर सकते हैं बहुत इजीली। एंड मैंने अपनी कंपनी के ऊपर पासवर्ड लगाया था, तो मैं पासवर्ड अगर हटाना चाहती हूँ तो मुझे पासवर्ड के यहाँ पे आपको देख सकते हैं यूजर कंट्रोल ऑप्शन को नो करना पड़ेगा एंड आपको एग्जिस्टिंग पासवर्ड डालना पड़ेगा। यानी कि अगर आपने अपनी कंपनी का पासवर्ड हटाना है तो उसके लिए भी आपको अपनी कंपनी का पासवर्ड पता होना चाहिए। तो मैंने कंपनी का पासवर्ड डाल दिया एंड इस सिक्योरिटी ऑप्शन को यहाँ से कर दिया है नो, और मैंने अपनी कंपनी का सारा डेटा जो जो मुझे जरूरत थी मैंने ऑल्टर कर दिया है। अब अगर कभी भी आप अपनी कंपनी के ऑल्टर ऑप्शन में जाएंगे तो आप देख सकते हैं सारी डिटेल आपकी चेंज जो आपने की थी बिल्कुल वैसे ही चेंज हो चुकी है। तो यानी कि हमारी कंपनी का डेटा जो है अपडेट हो चुका है। और अगर डिलीट करना हो तो डिलीट करने के लिए भी आपको यहीं से जाना है ऑल्टर ऑप्शन में एंड ऑल्ट के साथ डी प्रेस करेंगे। जैसे ही आप ऑल्ट डी प्रेस करेंगे तो आपसे पूछ रहा है कि आप डिलीट करना चाहते हैं, तो अगर मैंने येस कर दिया तो ये मेरी कंपनी जो है डिलीट यहाँ से हो जाएगी। ठीक है, तो मैं येस करके दिखाती हूँ आपको। और ये पूछ भी रहा है आपसे आर यू श्योर कि आप, देखिए पहली बार ऑप्शन दिया उसने डिलीट का, ठीक है, उसके बाद मान लीजिए आपने गलती से डिलीट का ऑप्शन दबा दिया है, बटन दबा दिया है, तो आपसे एक और कंफर्मेशन मांगेगा कि क्या आप सच में कंपनी को डिलीट करना चाहते हैं। अगर आपने यस कर दिया तो आपकी कंपनी परमानेंटली यहाँ से डिलीट हो जाएगी। ठीक है, तो मैं एक काम करती हूँ, आपको एक चीज दिखाने वाली हूँ। मैं यहाँ से एक फोल्डर में जा रही हूँ जो कि मेरी कंपनी का लोकेशन फोल्डर है। ठीक है, यहाँ एफ ड्राइव के अंदर मैं आपको दिखाने वाली हूँ। एफ ड्राइव के अंदर मैंने अपनी कंपनी का डेटा जो है रखा है। ठीक है, तो यहाँ से हम जाते हैं एफ ड्राइव के अंदर। एफ ड्राइव में आपको मिलेगा यहाँ पर जो है आपका new folder option. New folder option में आप देख पा रहे हैं, देख पा रहे हैं one double zero double zero के नाम से एक फोल्डर आ रहा है। उस फोल्डर के अंदर कुछ डेटा नजर आ रहा है, यही हमारी वो कंपनी का डेटा है। ठीक है, तो अब मैं इस कंपनी को जब डिलीट करूंगी तो मैं आपको ये भी दिखाऊंगी कि जब ये कंपनी डिलीट होगी तो ये कंपनी का डेटा भी वहां से चला जाएगा। तो मैंने क्या किया, ऑल्ट डी प्रेस किया। ऑल्ट डी प्रेस करने के बाद मैंने इसको येस कर दिया और ये मेरी कंपनी जो है यहाँ से डिलीट हो गई है। अब अगर मैं सेलेक्ट फ्रॉम ड्राइव ऑप्शन में जाऊंगी, एफ ड्राइव में जाऊंगी, एफ ड्राइव में न्यू फोल्डर में जाऊंगी, आप देख पा रहे हैं न्यू फोल्डर के अंदर कोई भी कंपनी नहीं है।
एंड जो फोल्डर मैंने आपको दिखाया था अभी एफ़ ड्राइव के अंदर, उस फोल्डर को भी मैं आपको वापस दिखा देती हूँ। आप देख पा रहे हैं कि ये वही लोकेशन है दिस पीसी के अंदर एफ़ ड्राइव और न्यू फोल्डर बिल्कुल ब्लैंक हो चुका है। तो इस तरीके से हम अपनी कंपनी के डेटा को ऑल्टर कर सकते हैं, कंपनी के डेटा को डिलीट कर सकते हैं, कंपनी को जिस तरीके से सेलेक्ट करना चाहें, जिस ड्राइव से भी कंपनी को सेलेक्ट करना चाहें, उस ड्राइव से अपनी कंपनी को आप सेलेक्ट भी कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके हमें जरूर बताएँ एंड अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर जरूर करें एंड हमारे चैनल Sarva Shiksha Academy को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.